हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं मनुविकार तक गया सेक्स रोग तक गया सम्मोन विशेश अद्निया नश्या मुक्तित अद्निया एनलपी ट्रेनर और कोच हूं आज मैं आपसे बात करने वाला हूं सोशल एंग्जाइटी के इलाज के बारे में सोशल एंग्जाइटी बिमारी में होता क्या है कि जो व्यक्ति है उसको लोगों के साथ में बाहर जाने में उनके साथ में घुल के बात क्चीत करने में मिलने में डर लगता है गर के बाहर निकलना, कोई शादी बया में जाना, कोई फंक्शन में जाना, कोई उत्सों में जाना या लोगों से मिलना जिलना उसमें उसको बहुत डर लगता है उसको ऐसा वहां लगता है कि कुछ भी हो जाएंगा हाथ कपपाना, घबराट होना, बेचेनी, सीने में धड़कन, पसी ना आना, ऐसा काफी सारे सिंटम्द उसको होते रहते हैं, उसको लगता है कि ये लोगों को दिखेंगा, लोगों को चेहरे पर ऐसा लगेंगा कि कुछ तबी इसको हुआ है, और समझो ये लोगों को समझ मे आया, तो फिर क्या, फिर लोग क्या कहेंगे, मुझे डर लगता है लोगों को मिलने में, लोगों की समझ में आया, तो मुझे लोग क्या कहेंगे, मुझे बताने का है कि इसमें दवा लेने के बज़र, समझो हम ये विचारधारा दिमाग में लाते है कि लोग क्या कहेंगे कि इसको थो भाजी में रखेंगे लोग कुछी नहीं समझो लोगों ने देख बिलिया कि कुछ तभी हो रहा है हत काब रहे है हाथ का प्रह ए घबराट हो रही है या पशिणा हरा है ऐसा लोगों ने देख बिलिया थो क्या झीजिंग वब देख लिया हूं प्लों कि द hedge जुलते जुलते हैं तो दिमाग में एलाना है कि लोग क्या कहेंगे, या लोग मुझे देखेंगे, मेरी घबरा देखेंगे, लोग मेरा चेहरा देखेंगे, तो फिर लोग क्या कहेंगे, इसके बदले लोग जो भी कहेंगे, वो कहेंगे, ये वेक्ति को ऐसा रखता है कि लो कॉमेंट्स पास करेंगे। इसके बदले मैं नहीं जाता ता अच्छा है। और फिर तालता है लोगों में जाना जाना। मुझे इतनी सलह देनी कि है। कि लोगों में जाना मिलना जुलना लोग की आपको सपोर्ट करने वाले हैं ने लोग की वडिश गंटार दोगंटे कुई comment करने वाले हैं ने बोलेंगे तो मिनिट दू मिनिट कुछ तभी बूलेंगे हमने उनके तरफ खैल दिने का नहीं बेखायल करने का है अपना काम करने का है और पुरी बाड़ी पुरा बदन रिलाक्स करना है उनके साथ में रहना है just be with them उनके साथ में रो, वहीं खड़े रो वहीं से हिलो मत, वहीं से कहीं जाओ मत कई वापस घर में मत ना आना वहीं खड़े रहना है और जो भी situation है, वो situation को हम डील करते है तो धीरे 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 ये डर कम हो जाएगा उस समय है थोड़ी से गुलियां भी ले सकते हैं दवा भी ले सकते हैं ताकि वो दवा से डर जो है और एक बार महाँ एड्जेस्ट हो गए बाची चलू किया तो धीरे-धीरे डर कम होके फिर गायफ हो जाएगा तो उसे इतने बताने का है कि घर में प्रैक्टिस करना है प्रैक्टिस करना है कि लोगों में मिल रहे हैं और वहां हमारी बॉड़ी हम रिलाक्स कर रहें एक ये प्रैक्टिस और दूसरी जो भी लोग कहेंगे वो कहेंगे उनके साथ में रहने का है उसके दखर लेने की नहीं है वो क्या बोलते उसके तरफ ध्यान देने का नहीं है वहीं टटे रहो खड़े रहो जो भी आपको तकल की अरत हो जी और यह रहीं किल जाएंगे आपके शंपर्ट में आने वाले कापी सारे लोगन को यह तकलिफ होंगी यह बीमारी होंगी एसा आपको लगता है कि लोगओं को यह है तो उनको जशरूरी वीडियो शेयर करो ताकि यह वीडियो लोग देखेंगे तो वह बीमार करो, share करो, like करो. Thank you very much.